सबसे पहले हम बूट टाइम देखेंगे चलो प्रिमेर प्रो में मतलब क्रिकेट टीम में आपको रहने के लिए परफॉर्मेंस करनी बढ़ती है ना पूर के फोटर रेंडर करने में इसको सिर्फ हाँ हाँ है एफ्रीवन दिस भावे आनन फ्रम फोन अनालिस दो मैं वेलकम करते हूं आपको एक नई वीडियो में जिसमें हम इसुस्टफ fx505DT कि यह थोड़ी बहुत परफॉर्मेंस देखेंगे ठीक है प्रेमियर प्रो देखेंगे कैसा चलता है फोटोशॉप में इसका 1250 का ग्राफिक कार्ड 120 हर्ट की डिस्प्ले आपको फांस मिलेंगे हीट को बाहर चोड़ने के लिए और आपको इसमें RGB कीबूर्ड देखने को मिलेगा और बहुत चीज़े मिलेंगी 8GB RAM DDR4 RAM देखने को मिलेगी तो बस यहीज की स्पेसिफिकेशन थी राइजन 5 और NVIDIA 1650 यह बहुत ही तगड़ा कॉमिनेशन है मेरे साब से बहुत ही बढ़िया चलते हैं लाप का मैं आपको आगे बताता हूं अब हम बढ़ेंगे इसके डिस्प्ले की तरफ तो यह इसकी डिस्प्ले बहुत बढ़ी है 120 हर्ट की क्रिस्पन क्लियर दिस्प्ले मतलब आपको क्लि की तरफ यह परफॉर्मंस बहुत जदा इंपोर्टेंट होती है और राइजन 5 न्वीडिया 1650 की वज़े से इसकी परफॉर्मंस बहुत ही क्रिस्पन क्लियर है बहुत ही बढ़िया है मेरे साब से जैसे यह मतलब क्रिकेट टीम में आपको रहने के लिए परफॉर्मंस करन अब मैं बढ़ूंगा इसके बूट टाइम की तरफ यार बस यह मैंने स्विच आफ कर दिया था लापटाप आप क्लियर मैं अब क्लिक करूंगा तो आप बूट टाइम देख सकते हैं सिर्फ 10 सेकेंड में मेरे को पासफ़ड वाली स्क्रीन पर ले आया है जो कि बहुत ही बढ़िया है मेरे साब से बहुत ही मजा आगे मैं लूमा क्लियर आपको बताओ तो अब मैं बढ़ूंगा प्रीमे प्रो की तरफ अडोबी प्रिमे प्रो में मैं यार टेन एटीबी की पहले फुट अपको रंडर करके दिखाऊंगा फिर फूर की फुटेज रंडर करके द चलती है क्योंकि वो ना मतलब जू करके चलती है क्लियर बताऊं तो बहुत बढ़िया 18 सेगंड का बूट टाइम 1080p की फोटज अब मैंने निकाली हुई है जिसमें मैं इसमें टेक्स आड करे हुए मैंने फोटो आड करी हुए अब मैंने आप इसमें मुजिक आड करा हुआ है इसमें मैंने बी रोल शॉट्स आड करें हुए है वह मैं अब रेंडर करूंगा 1080p सेटिंग में 1080p मलब 30 fps के आसपास इसमें होएंगे अब मैं आपको टाइम बता हुआ हुँआ साथ सी आठ मिनट में को सिर्फ लगे इसको रेंडर करने में जो कि बहुत ही बढ़िया है वाला जादा टाइम नहीं है आपको यार मलब ऐसे चुट की बढ़ाते ही आपकी रेंडर हो जाएगी वीडियो क्लियर आपको बताऊं तो अब मैं वह इसकी 4K रेकॉर्डिंग ज इसको सिर्फ 14-15 मिनट लगे और कुछ लाग भी नहीं होते है 4K फोटेज मलब आपको एडिटिंग करते हैं कि अब टेक्स आड़ करें कुछ इतना ज्यादा लाग नहीं होता ठीक ठाक चल जाती है कोई दिक्खत की बात नहीं है उसमें लिखा हुआएगा कि 12 मिनट में र टेज थी तो यार बस यही था इसका प्रिमेर प्रो का टेस्ट प्रिमेर प्रो में बहुत ज़्यादा स्मूज चलता है लाप्टॉप मतलब ज्यादा आपको दिक्कत नहीं आने वाली एडिटिंग आपकी बहुत ही असानी से बहुत ही अच्छे से हो जाएगी अम मैं से पहले क्लिक करूंगा तो आपको सिर्फ 14 सेकेंड में यार यह बूट हो जाता है और फोटोशॉप जो कि बहुत ही अच्छी चीज़ है मेरे साब से मतलब आपको मजा आने वाला है मतलब आएसे क्लिक करेंगे ना और इधर उधर देखेंगे बस तो यार उत्तरे यारे बूट हो जाएगा मतलब ओन हो जाएगा फोटोशॉप अब मैं बढ़ूंगा इसके अडोबी इलस्टेटर के बूट टाइम की तरफ अडोबी इलस्टेटर में बस मैं क्लिक करूंगा तो आप थोड़ा टाइम रोगेंगे बस 18 सेकेंड में बस यह बूट हो जाता ह सकते हैं क्योंकि 5x ज्यादा स्पीड 5x ज्यादा स्पीड प्रवाइड करती है SSD और अब मैं बढ़ूंगा इसकी अडोबी आफ्टर एफेक्ट की तरफ तो अडोबी आफ्टर एफेक्स में बस मैं क्लिक करूंगा तो यार यह सिर्फ 19 सेकंड में ओपन हो जाता है अडोब अडोबी आफ्टर एफेक्स अडोबी आफ्टर एफेक्स मलब सबसे यादा हैवी सॉफ्वेर होगा इन चारों में से मैं आपको क्लिर बताओं इसमें आप भी थोड़े बहुत एडिटिंग कर सकते हैं यह आप इसमें वीडियो अच्छे कर सकते हैं अपने टेक्स बहुत सब्सक्राइब देश करके बता दिये बूट टैम मैं आपको बता दिया इसका कितना है तो आपको वीडियो अच्ही लगी होगी अगर आपको इसके रिलेटिव और वीडियो देखनी है अन्वाक्स इंग हो गई गेमिंग रिवीव हो गया दो पार्ट में गेमिंग रिवी होगी अगर आपको वीडियो अच्ही लगी है तो लाइक कीजिए सब्सक्राइब वीडिये चानल को और बेल आइकन को दबाना ना भूले मैं मिलता हूँ आपको ऐसी किसी नई वीडियो में इंस्टाग्राम पर फॉलो केजिए ट्विटर पर फॉलो केजिए तब तक के ल